तो आप सभी को wrestling game खेलना अपने mobile device में कितना ज़्यादा पसंद दे ये question ही गलत होगा लेकिन जब से WWE undefeated game जो है rest in peace हो चुका है तब से लेकि अब तक कोई अच्छा सा wrestling game ही release नहीं हुआ है लेकिन अगर आपको याद होगा काफी दिन पहले आपको एक game के बारे में update दिये जिस game का नाम था NJPW Strong Spirit ये game फिलाल हमारे mobile device में release हो चुका है हाला कि काफी दिन पहले ही हो चुका था लेकिन जब इस game को हम खेलने की कोसिस किये थे server issue के चलते काफी सारी user जो है इस game को खेली नहीं पाये थे लेकिन अभी सब कुछ ठीक है तो इस वीडियो में हम इस game को खेलने वाले हैं और जानने वाले हैं इस game को कैसे खेला जाता है क्योंकि काफी सारे दोस्ट जो है इस गेम को साथ समझ नहीं पाये होंगे जिन में से हम भी एक है तो चलो ज्यादा बात नहीं करेंगे काफी कुछ डीटेल भी सेयर करना इस गेम के बारे में तो वीडियो कहीं भी पसंद आ जाए लाइक जरू करके जाना सेयर करदना अपने दोस्टों के साथ इस गेम को यानि इस वीडियो को और चलों पर नहीं आ चुकिए हो आने वाले इसी तरह से इंट्रेस्टिंग गेम के गेम पर वीडियो देखना चाहते हो तो चलों को सब्सक्राइब कर सकते हो और नीचे रेड़ कलर के बटन को दबा के इस गेम को आप गूगल प्ले स्टोर से सिर्फ और सिफ 98 MB में डाउनलोड कर सकते हो लेकिन इतना खुस मत हो जाओ इन गेम आपको 4GB एक्स्टा डेटा डाउनलोड करना पड़ेगा तब ही जाकि इस गेम को आप अपने डिवाइस में खेल पाओगे गेम थोड़ा बहुत डिफिकल्ड है आपको समझने में भी काफी ज़्यादा टाइम लेगेगा लेकिन अगर आप गेम को लगातार खेलते जाओगे तो अपकोस हमसे ज़्यादा स्मार्ट तो आप सब हो आसन इसे गेम को समझ जाओगे तो ये हमारा होम स्क्रीन है नीची दूसरे प्लेयरों के अगेंस्ट फाइट कर सकते हो अपने रेसलर को पावर अप भी करना है इन ट्रेनिंग में जाके इसमें जो ट्रेनिंग सिस्टम है बहुत ज़्यादा डिफरेंट है बागी सारे गेम से तो सबसे पहले हम रिकुरूड में चलते हैं तो यहां हमें बैटल अरेना और यह हमारा पहला बैटल अरेना का मैच है तीसले हमें काफी ज़्यादा इंफर्मेशन प्रवाइट किया जा रहा है फाइव वर्सेस फाइट चलो कोई दिक्कत नहीं सीजन वाइस हर मैच के लिए एक एनरजी तो टोटल कूल मिलाके हमारे पास पांच एन और इस गेम की खास बात है कि जो आप फाइट देखोगे ना पूरा रियल है मैच 3 मैच 2 मैच 1 ओके स्टार्ट दा मैच आपको कुछ नहीं करना है सिर्फ देखते रहना है कि कौन जीत रहा है कौन हार रहा है लेकिन अगर आप ट्रेन करते हो अपने रिसलर को उसमें आप थोड़ा बहुत मैच देख सकते हो लेकिन उसमें भी आप कंट्रूल अपने रिसलर को नहीं कर पाओगे सेंट फाइनल मेन इवेंट साइद ये मैच हम देख सकते हैं जी हाँ 386 318 तो ये रहा एंट्री स्किप करते हैं एंट्री वगरा नहीं देखे हैं पता नहीं कुछ भी हो सकता है यूटूब में फिजेक्स डिफेंस अटैक सब कुछ माइने रखता है दोनों रेसलर जो है सेम सेम है पहला हमारा टन चलो तोड़ा डैमेज देते हुए ओपनेंट का टन और ये घुमावदार मूब फिर से हमारा दोड़ते हुए ड्रॉब किक प्लेयर कॉम्बो सेकेंड कॉम्बो हमारा अच्छा खेलोगे तो कॉम्बो लगेगा क्रिटिकल हिट तीसरा कॉम्बो चलो देखते हैं कितना डैमेज होता है ओपनेंट को जल्दी से उठा बेठा जल्दी ये लॉक लगा रहे हैं अच्छा जी देखते हैं 36 डैमेज गिव अप ओविसली गिव अप नहीं करेंगे वो एल्बो स्मैस हमें राइवल का सेकेंड कॉम्बो दोभी पच्छाट थर्ड कॉम्बो कमान यार हम भी तीन कॉम्बो लगा है मतलब तुम भी लगाओगे ऐसा थोड़ी ना हो जकता है 182 160 हमारा समय आ चुका है फिनिशर 50% कम्पलीट हुआ है क्रॉस बोड़ी लेबल वन 24 डैमेज हमारा बारी देखते हैं हम भी क्रॉस बड़ी लगा रहे है 25 मतलब इक्वल इक्वल मैच चल रहा है तुमारा कॉम्बो लग रहा है 61% फिल हो चुका है फिनिशर 32 क्रिटिकल हिट अभी राइवल एल्बो समैस लेबल वन 22 प्लेयर दोडाओ फ्लाइंग 4 राम्स लगाओ 25 क्रिटिकल हिट अगर फिनिशर लग गया न यहाँ हमारा बैंड बच जाएगा राइवल का सेकेंड कॉम्बो 91 उसका फिनिशर रेडी तीसरा कॉम्बो गय हम तो गय ऐसा मत करो यार एक्टिव हो चुका है हमारा स्किल फिनिशर है नहीं नहीं यह फिनिशर नहीं है क्रिटिकल हिट 54 पे आ चुके हैं राइवल फिनिश रोड मतलब फिनिशर लगाता हुआ और चांस नहीं है हमारे भी फिनिशर रेडी हो चुका था लेकिन हम लगा नहीं पाए इसे हम push भी कर सकते हैं या पर skip भी कर सकते हैं अगर आपको देखना नहीं है तो लेकिन हम तो देखेंगे 1 है 2 kick out कर ले बेटा प्लीज kick out 1 HP था अब कैसे बचेगा बेटा 26 damage लग गया 2nd combo 31 player finisher लगाते हुए अब तो बचेगा नहीं है हम बहुत ही ज़्यादा गुस्टा हो चुके हैं अब थोड़ा रुखचा हमें drink वगरा पी के आना है उपर चड़ेंगे high fly move लगाएंगे और 1,2,3 60 damage 1 2 team तो इसकी के साथ main event match को हम जीतते हुए इसका नाम है hero C tanahasi 2 win 3 loss यार हम तो हार चुके हैं main event के match को जरूर जीते थे लेकिन overall हमारा team हार चुका है तो इसका मतलब है कि हम अपने superstar को अच्छे से level up नहीं किये power up नहीं किये तो चलो उसको भी थोड़ा बहुत आपको दिखा देते हैं ताकि आप थोड़ा बहुत जान पाओ कि अपने wrestler को कैसे power up करना है इस game में तो इन training में आपको जाना है resume obviously एक superstar को यूज करके हम power up कर रहे थे अगर इसे complete कर लेते हैं तो ये wrestler हम अपने formation में जरूर यूज करते हैं ये है तो train इसमें नीचे के तरफ 5 option हैं आप अपने इसाब से किसी को भी level up कर सकते हो लेकिन level up करने के लिए आपका health भी matter करता है हर level up के बाद हर turn के बाद आपका health जो है decrease होगा तो अपने superstar को rest देके health अब भी कर सकते हो मर्सल success health decrease हुआ लेकिन muscle जरूर increase हुआ है इस superstar का या फिर बल सकते हैं इस wrestler का समझ रहो तो ज्यादा लंबा नहीं बनाते हैं वीडियो को obviously gameplay देखके आप समझ चुके होंगे कि NJPW strong spirits को कैसे खेलना है अगर कुछ भी आपका doubt रहता है comment box से ना हमारे दोस्तों के साथ या फिर हमसे भी comment करके post सकते हो तो अगर आपको इस game को download करना है description में लिंक है वहाँ से आसानी से google play store से ही download कर पाऊगे लेकिन ध्यान रखना इस game का total size ये 4.3 GB तो उमीद करता हूँ आज का ये video आप सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा तो मुझे आप लोग comment करके बताओ 10 में से इस game को आप कितना rating देना पसंद करो गए लेकिन पहले खेल लो उसके बाद rating देने आना तो वीडियो कहीं भी पसंद आ गया होगा तो लाइक करके ज़रू जाना share कर देना अपने दोस्तों के साथ और चलम पे नहीं आ आ चुके हो आने बले इसी तरह से interesting game का gameplay देखना चाहते हो तो चलम को subscribe कर सकते हो इस logo बटन को दबा के तो चले बाएर मिलते नेकिस इपसोड में प्रेसन फाइन पसोड के साथ तब तक के लिए गट पाए